आप सभी का स्वागत है। उत्तर प्रदेश स्टेट का राउंड टू के लिए कितने सीट एमबीबीएस गवर्नमेंट का अवेलेबल है जारी हो गया है, अभी आपको दिखाने वाला हूं। इसके साथ ही अभी आपको बताने वाला हूं कट ऑफ लो जाएगा या हाई, और आपको कुछ सजेशन भी देने वाला हूं जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। शुरू करते हैं। और हाँ, ये जो पीडीएफ है टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, मिल जाएगा। टेलीग्राम ज्वाइन जरूर कर लेना, सभी नोटिफिकेशन मिलता है और बहुत जल्द ऑल इंडिया कोटा का जो भी क्लोजिंग कट ऑफ है आपको वहां पे मिल जाएगा। लिंक दे रखा है टेलीग्राम का, ज्वाइन कर लेना। अब मैं आप सब भी देखो तो ये रहा कॉलेज का नाम और ये किस कैटेगरी में कितने सीट खाली है, टोटल कितने सीट कॉलेज वाइज अवेलेबल है और जो स्टूडेंट ने रिजाइन किया है कितने सीट रिजाइन हुए हैं, वो कंप्लीट डेटा अवेलेबल है। एक बात मैं आपको बता दूं, बहुत सारे स्टूडेंट ये कंफ्यूज होंगे कि सर कॉलेज में मेरे कैटेगरी में सीट नहीं है, कि आपके कैटेगरी में सीट नहीं है लेकिन सीट उस कॉलेज में मिलने का भी आपका प्रोबेबिलिटी बन सकता है। कैसे, वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप सभी देख लो किस कॉलेज में कितने सीट खाली हैं। सबसे ज्यादा अगर आप देखो तो, अ, केजीएमयू लखनऊ में 20 सीट खाली है टोटल, और मेरठ में 10 सीट, बाकी यहां देखो ये झांसी में 5 सीट, काफी कम सीट है, 9 सीट खाली प्रयागराज। उसी तरीके से आप सभी यहाँ पे देख लो बाकी कॉलेज का नाम, ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा। सबसे ज्यादा आपका सीट खाली जो है यहाँ पे, मतलब केजी में के बाद यहाँ पे आपका आरएमएल में ये कॉलेज है आरएमएल, ठीक है, और यहाँ पे कानपुर में, ठीक है। उसके बाद 722 सभी में काफी कम है सब। उसके बाद 10 सीट जो है वो खाली आपका एटा में, ठीक है, 9 सीट खाली आपका जो है वो आपका हरदोई में, इस तरीके से है। मैं एक बात आपको बता दूं, टोटल सीट भी पहले आपको दिखा देता हूं, बहुत सारे बच्चे इंतजार कर रहे हैं। अब देखो टोटल सीट जो है 175 सीट वैकेंसी और 77 जो आपका सीट है ये बच्चों ने रिजाइन किया है। टोटल सीट जो अभी अवेलेबल है 252 सीट अवेलेबल है अभी राउंड टू के लिए। एक बात मैं आपको बता दूं, इस रिजाइन को थोड़ी देर के लिए साइड कर दें तो मैं आपको बता दूं कि 2023 में, 2023 में टोटल 180 सीट वैकेंसी था और अगर 2023 से कंपेयर करो तो इस बार 5 सीट तो कम ही आया है। यहां पे देखो 180 2023 में खाली थे, बट इस बार 175 ही है। ये तो रिजाइन इस बार स्टार्ट हुआ है कि 77 सीट आ गया। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स ये पूछेंगे, जबकि मैं एक बात बता दूं, यहां पे देखो ये जो नए कॉलेज है, पीलीभीत हो गया यहां पे, वो आपका, उसके बाद ललितपुर, कुशीनगर, यहां पे ये नए कॉलेज आने के बावजूद भी 2023 के कंपेयर में इस बार सीट वैकेंसी कम रहा।
पहली बात। दूसरी बात, रिजाइन भी बच्चों ने किया है, इसका फायदा बच्चों ने उठाया है। अब हम बात करते हैं कि जिस कैटेगरी में सीट नहीं है, मान लो मैं कहता हूं कि चलो यहां बिजनौर में एक अभी नए कॉलेज में एक भी सीट नहीं था, अभी ये अब बुलंदशहर में एक भी सीट वैकेंसी नहीं है, आप देखो एक भी सीट नहीं है, जीरो सीट, मात्र दो सीट रिजाइन से आया है। अब ये स्टूडेंट ये कहेंगे कि बुलंदशहर में तो हम जा नहीं सकते हैं, नहीं जा सकते हो। क्यों, मैं आपको बता रहा हूं। मान लो बुलंदशहर में स्टूडेंट अगर पंद्रह, मान लो पंद्रह स्टूडेंट ने अपग्रेड किया है, अगर इन पंद्रह स्टूडेंट में अगर मान लो कि सात स्टूडेंट का भी अपग्रेड होता है, कहीं ऊपर की कॉलेज में जाते हैं कोई भी कॉलेज में, तो ये मान लो सात कॉलेज सात स्टूडेंट का अपग्रेड हो गया, तो सात सीट पे तो यहाँ पे दूसरा स्टूडेंट आएगा कि नहीं आएगा? ये नीचे से स्टूडेंट यहाँ पे आएगा, तो नीचे का कॉलेज जो है मतलब लोअर कॉलेज जो भी है यहाँ पे लोअर, ये ये प्रेफरेंस नहीं है, जो भी लोअर कॉलेज है वहां तो सीट खाली और होंगे ना, शिफ्ट होता जाएगा। तो ऐसा मत सोचिएगा कि जिस कैटेगरी में सीट नहीं है उसमें आप नहीं जा सकते हैं, जा सकते हैं वर्चुअल वैकेंसी के द्वारा। मेरी बात आपको समझ में आ रहा है ना? अब हम बात करते हैं कट ऑफ के बारे में। तो मैं आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश ऐसा स्टेट है जहां पे प्रिडिक्शन करना बहुत ज्यादा मुश्किल है, वेरी टफ। अभी तक राउंड टू में कट ऑफ इंक्रीज होता रहा है 2023 तक। अब हम लोग अनुमान ये लगा रहे थे इस बार फ्री एग्जिट की वजह से और अपग्रेडेशन की वजह से सीट आएंगे और थोड़ा बहुत कट ऑफ लो जाएगा। मैं आप सभी को एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताता हूं। देखो मैं आप सभी को बता दूं एक बात, जैसे आप सभी ने देखा अभी one seventy five plus resign student ने किया, टोटल कितने हुए 252 सीट। और इस बार जो नए कॉलेज आए हैं उसमें कुछ 15% ऑल इंडिया कोटा में चले गए, टोटल जो स्टेट में रहेंगे वो 510 रहेंगे, ठीक है। यानी आपके पास 762 सीट अभी अवेलेबल है राउंड टू के लिए, स्टेट राउंड टू के लिए। अब मैं आपको बता दूं एक्सपेक्ट कट ऑफ कैटेगरी में क्या जा सकता है, इसको देखें आप सब भी। देखो ये रहा उत्तर प्रदेश राउंड वन का कट ऑफ। एक बात बता दूं, यूपी स्टेट बहुत ज्यादा अनप्रिडिक्टेबल होता है। मैं फिर भी एक अपना जो भी एक्सपेक्ट मैंने किया है वो मैं कर रहा हूं यहां पे। मैं आपको बता दूं यूआर अनरिजर्व्ड ओपन और गर्ल्स का मेरा अपना एक्सपेक्टेशन है कि तीन नंबर और कम जाना चाहिए।
यानी मोटा मोटी अगर मैं बात करूं 26 के तक, यानी 26,000 तक जाना चाहिए, 26.2, 26.3 के आसपास जाना चाहिए। मेरा अपना अंदाजा है कि इतना तो कम जाना ही चाहिए, एक नंबर और कम जा सकता है, लेकिन ये 650 भी जा सकता है, मेरा अपना अनुमान है, लेकिन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि 651 तो देगा ही देगा, ठीक है। अब बात कर रहा हूं, अ, ईडब्ल्यूएस ओपन और गर्ल्स के लिए, तो ये रहा कट ऑफ। इसमें भी आप दो से तीन नंबर, दो से तीन नंबर आप एक अंदाजा आप लगाकर चलना, इसमें भी लो जा सकता है। अब बीसी ओपन का बात करूं और गर्ल्स का, इसमें भी आप 3 नंबर एक्सपेक्ट करके चलना, कम होगा। एससी ओपन का अगर मैं बात करूं तो मेरा अंदाजा इसमें है गर्ल्स और ओपन का कि इसमें भी लगभग 4 नंबर का डिफरेंस या 5 नंबर का डिफरेंस नेगेटिव या माइनस में होना चाहिए। एसटी और ओपन गर्ल्स में भी मेरा अपना अंदाजा है कि इसमें भी लगभग लगभग 6 टू 8 नंबर का डिफरेंस होना चाहिए। ये मार्क्स में बता रहा हूं आपको, ठीक है, क्योंकि देखो, क्योंकि ये यूपी स्टेट का अपना रैंक राउंड 1 का है, ये मैंने अपना एक, आ, ये एक्सपेक्ट किया कि लो कट ऑफ रहेगा, 3 नंबर, 2 से 3 ईडब्ल्यूएस वगैरह और 3 ये ओबीसी वगैरह देना चाहिए। इतना तो मुझे लग रहा है कि सीट अभी भी बहुत ज्यादा है, ठीक है। बट मैं एक बार आप सभी को बताना चाहूंगा फिर से कि अगर आप सभी को ऑल इंडिया कोटा राउंड 2 से अलॉटमेंट मिला है तो इसके भरोसे मत बैठना। मैंने कहा ना, यूपी स्टेट बहुत ज्यादा अनप्रेडिक्टेबल होता है, आप वहां पे एडमिशन ले लेना। और यूपी स्टेट का अगर 28 या 29 को अलॉटमेंट आता है, आपको पता है कि ऑल इंडिया कोटा राउंड 2 रिजाइन कर सकते हैं, 1 अक्टूबर तक रिजाइन कर सकते हैं, तो वहां पे डॉक्यूमेंट रिजाइन कर, तो आपको अगर स्टेट राउंड 2 में मिल जाता है तो ऑल इंडिया कोटा राउंड 2 में जो एडमिशन लिए वहां से रिजाइन करके स्टेट में लेना, सेफ हो जाओ पहले, कहीं भी ऑल इंडिया कोटा राउंड 2 में मिला है तो सेफ हो जाओ, ये मैं आपके लिए कह रहा हूं। अब बच्चे ये पूछेंगे sir all India quota round 2 में एडमिशन लेने के बाद डॉक्यूमेंट कैसे देंगे, तो मैं आप सभी को बता दूं ऑल इंडिया कोटा का रिजाइन करने का डेट 1 अक्टूबर तक है, आप रिजाइन कर सकते हो। हाँ, आप सभी मेरा Smart Naukri NEET-UG Telegram ज्वाइन करो। देखो, देखो मॉर्निंग के 5 बजे मैंने अपडेट किया है इसके बारे में, मॉर्निंग के 5 बजे मैं यहाँ पे कितना एक्टिव रहता हूं। सभी स्टेट का नोटिफिकेशन यहाँ पे देखो, सभी स्टेट का नोटिफिकेशन यहाँ पे आपको मिलेगा, ऑल स्टेट का नोटिफिकेशन यहाँ पे मिलेगा, सभी नोटिफिकेशन देखो, तो ज्वाइन कर लो फटाफट, आपको भी यहाँ पे नोटिफिकेशन मिलेगा। तो मैं आप सभी को बता दूं कि ऑल इंडिया कोटा राउंड 2 अभी अगर आप ज्वाइन कर लेते हो और मान लो कि 28 तारीख, 29 तारीख, 30 तारीख को आपके स्टेट सेकेंड राउंड को अलॉटमेंट मिल जाता है, तो ऑल इंडिया कोटा 1 अक्टूबर तक आप रिजाइन कर सकते हो सिक्योरिटी मनी को फॉरफिट कराकर।
और रिजाइन करने के बाद आप अपने स्टेट में डॉक्यूमेंट लेकर आना और एडमिशन लेना। मैं इसलिए कह रहा हूं कि कम से कम सेफ तो रहोगे ना। आप जो सोच रहे हो कि स्टेट में हम एडमिशन लेंगे राउंड टू में ऑल इंडिया कोटा को छोड़कर, तो बेटर ऑप्शन दे रहा हूं। अगर ऑल इंडिया कोटा पे अच्छा कॉलेज मिला है एडमिशन ले लो आप, क्योंकि स्टेट से मिलने का पॉसिबिलिटी बहुत कम है। मैंने कहा ना कि अगर यूपी स्टेट का कट ऑफ लो भी जाता है तो बहुत ज्यादा माइनर कम जाएगा, या हो सकता है कम जाए ही नहीं, या हो सकता है कम ना हो। ये मैंने आपको क्लियर कर दिया। तो सेफ रहना आप सभी, कभी भी अनसेफ ना रहना। ये सीट मैट्रिक्स देखने के बाद एकदम क्लियर अनसेफ दिख रहा है यूपी स्टेट राउंड टू का। बस मैं आप सभी को जो सजेशन दिया, जिन स्टूडेंट का ऑल इंडिया कोटा राउंड टू से ना मिला हो और स्टेट राउंड फोर से ना मिला हो, स्टेट राउंड टू का वेट करें। स्टेट राउंड टू में कॉलेज मिल जाता है तो एडमिशन ले लीजिए, अगर नहीं मिलता है तो ऑल इंडिया कोटा राउंड थ्री का वेट कीजिए। एक बात मैं आप सभी को और बता दूं, अगर आप सभी मेरा पर्सनल गाइडेंस लेना चाहते हैं तो आप सभी ले लीजिए। जो कोर्स है मैंने काफी कम कर दिया है, 2499। जो भी रेस्ट काउंसलिंग बचा है स्टेट और ऑल इंडिया कोटा का, कंप्लीट गाइडेंस और आपका काउंसलिंग का प्रोसेस मैं कर दूंगा। Complete all India quota state का काउंसलिंग, बेस्ट डिसीजन आपको अभी चाहिए वो मैं आपको दूंगा। सभी को मेरा पर्सनल मोबाइल नंबर मिल जाएगा और डायरेक्ट कभी भी आप मेरे से बात कर सकते हैं फोन करके, और ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, सभी नोटिफिकेशन मिलेंगे और मेरे से डायरेक्ट आप कभी भी बात कर सकते हैं। Best preference list, bond information, सभी नोटिफिकेशन, कॉलेज फी इंफॉर्मेशन, सभी डेटा आपको मिलेगा। तो मैं आपको बता दूं, गूगल पे, फोन पे, Paytm डायरेक्ट इस नंबर पे कर दीजिएगा। फोन से फोन करने की जरूरत नहीं है। जैसे आप पेमेंट करते हैं उसके एक से दो घंटे के अंदर मेरा पर्सनल नंबर और पर्सनल ग्रुप आपको मिल जाएगा। मेरे पास पेमेंट का जैसे आपका नोटिफिकेशन आएगा। और एक काम कीजिएगा, पेमेंट करने के बाद eight zero seven six zero nine six four eight seven इसी नंबर पे पेमेंट का स्क्रीनशॉट करके व्हाट्सएप सेम नंबर पे कर दीजिएगा। तो अभी कितना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।